बीते कई दिनों से देख रहे हैं, सियासत अब गर्माती हुई नजर आ रही है kumariselja को लेकर। महज दस दिन बचे हैं और ऐसे में आ, किस तरीके से देखा जाए, क्योंकि दोनों पार्टियों, चाहे congress की बात करें या फिर बीजेपी की बात करें, दोनों ही पार्टियां kumariselja को लेकर बयानबाजी करती हुई नजर आ रही हैं।
देखिए, congress का जिक्र करें तो congress में गुटबाजी जो है वो किसी से छिपी नहीं है और हर मंच पर इस बात का जो है वो जिक्र होता है कि congress के अंदर ज़बरदस्त गुटबाजी है।
जी।
पहले एसआरके गुट होता था, लेकिन अब जो है वो एसआरके गुट से किरण चौधरी जो है वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुकी हैं और सिर्फ और सिर्फ रणदीप सुरजेवाला और kumariselja बची हैं। लेकिन जिस तरीके की बयानबाजी और जिस तरीके का कार्यकर्ताओं द्वारा जो है वो अवहेलना की गई, एक तरीके से गरिमा को जो है वो ठेस पहुँचाने का काम जो है वो kumariselja को किया गया, उसके बाद kumariselja ने पूरे रूप से चुनावों के प्रचार प्रसार से अपने आप को जो है वो दूर कर लिया।
जी।
लेकिन दूर रहने की वजह जिस तरीके से यदि हम अन्य राजनीतिक दलों का जिक्र करें, खासतौर पर यदि हम भारतीय जनता पार्टी का जिक्र करें तो भारतीय जनता पार्टी ने इस मौके इस मौके को जो है वो पूरे तरीके से कैश इन करने की कोशिश जो है वो की और इस मौके पर लगातार बयानबाजियों का दौर जो है वो देखने को मिला। चाहे हम केंद्रीय मंत्री manoharlal का जिक्र कर लें या फिर कार्यवाहक मुख्यमंत्री nayabsaini का जिक्र कर लें या फिर अन्य बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं का जिक्र कर लें, उनकी तरफ से खुले और तौर पर जो है वो इन्विटेशन जो है वो दिए जा रहे थे इनडायरेक्ट वे में कि congress की यदि kumariselja जो है वो भारतीय जनता पार्टी में आती है तो उनका जो है वो भव्य स्वागत किया जाएगा। लेकिन जिस तरीके से अब जो है वो खुद kumariselja जो है वो सबके सामने आई और उनका सीधे तौर पर कहना था कि मुझे मेरी पार्टी से यदि कोई मनमुटाव है, यदि किसी तरीके की कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, तो पार्टी में रहकर ही उसको सुलझाने का काम जो है वो किया जाएगा और जहां पर बोलने की ज़रूरत पड़ेगी वहां पर अपनी बात को जो है वो प्रमुखता से रखेंगे भी।
जी।
और उनका सीधे तौर पर इशारा था कि यदि मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनके सामने मुझे अपनी बात कहनी होगी तो उससे मैं परहेज जो है वो बिल्कुल भी नहीं करूंगी, अपनी बात जो है वो पूरे पुख्ता तरीके से रखूंगी। उसके बाद अब जो है वो पूरे तरीके से बयानबाजियों का दौर जो है वो चाहे बीजेपी का जिक्र कर ले तो उनकी तरफ से पूरे तरीके से बयानबाजियों का दौर जो है वो थम चुका है। लेकिन कहीं ना कहीं एक मैसेज जो है वो जरूर जाता है कि congress के अंदर फिलहाल की स्थिति के अंदर कुछ भी ठीक जो है वो दिखाई नहीं दे रहा। हालांकि चुनावों के मद्देनज़र दोनों ही वरिष्ठ नेताओं द्वारा, चाहे हम bhupindersinghhooda का जिक्र कर लें या फिर kumariselja का जिक्र कर लें, उनकी तरफ से चुप्पी जो है वो जरूर साधी हुई है कि ताकि किसी भी किसी भी बयान का जो है वो कोई बड़ा मुद्दा ना बने, तो उसको लेकर जो है वो दोनों ही परहेज करते हुए जरूर दिखाई दे रहे हैं।
जी।
और अब एक मरतबा फिर से पार्टी के आदेशानुसार जो है वो छब्बीस तारीख से kumariselja जो है वो प्रचार प्रसार करती हुई दिखाई देंगी। लेकिन ये ज़रूर है कि कहीं ना कहीं एक तरीके से कहा जा सकता है कि जिस तरीके से बयानबाजियाँ रहीं, जिस तरीके से कांग्रेसी कार्यकर्ताओं द्वारा उनकी गरिमा को ठेस पहुंचाने का काम किया गया, उससे जो है वो kumariselja जरूर आहत दिखाई दी।
जी।
जी
रवि, क्योंकि बीते दिनों भी देखा हमने मुख्यमंत्री पद को लेकर, मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर जो है नाराजगी, चाहे bhupindersinghhooda की बात करें या kumariselja की बात करें, और बिल्कुल साफ कहा गया है कि आलाकमान जो फैसला लेगा, जो चेहरा आलाकमान सामने लाएगा, हम उसका समर्थन करेंगे। चाहे kumariselja का कल बयान आया और bhupindersinghhooda का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि आलाकमान ही फैसला करेगा। तो क्या सिर्फ मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर ही ये नाराजगी है या नाराजगी कोई और भी है kumariselja की?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके की तजुर्बेकार नेत्री जो है वो kumariselja हैं और ठीक वैसे ही तजुर्बेकार जो है वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, तो ऐसी स्थिति के अंदर दोनों ही नेताओं को एक मंच पर लाना जो है वो congress के हाईकमान को ले के, के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंता का विषय जो है वो बना हुआ है।
जी।
किस तरीके से जो दूरियां हैं इन दोनों ही नेताओं के बीच में उसको किस तरीके से ख़त्म किया जाए और एक मंच पर कैंपेन को जो है वो आगे बढ़ाया जाए, उसके मद्देनज़र जो है वो लगातार कोशिशें जो हैं वो हाईकमान की तरफ से जो है वो की जाती रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कोशिशें जो है वो अधर में लटकती हुई दिखाई देती है। एक मरतबा फिर से वैसा ही देखने को मिला।
जी।
लेकिन सीएम चेहरे का यदि हम जिक्र करें तो सीएम चेहरे को लेकर काफ़ी ज़्यादा मत्थापेची जो है वो हाईकमान को करना पड़ेगी, क्योंकि रणदीप सुरजेवाला का जिक्र कर लें, kumariselja का जिक्र कर लें या फिर भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जिक्र कर लें, तीनों ही अपने आप को जो है वो सीएम का दावेदार जो है वो मानते हैं। और खुद kumariselja का ये कहना है कि जो दो मरतबा मुख्यमंत्री रह जाते हैं वो तो जाहिर तौर पर उनके दावेदारी जो है वो अप्रत्यक्ष तौर पर भी उनके दावेदारी जो है वो सामने आती है। लेकिन उन्होंने उनका जिस तरीके का अब तक का उनका सफ़र रहा है, राजनीतिक सफ़र रहा है, उन्होंने बहुत कम ऐसे चुनाव रहे हैं जहां पर उनको मात जो है वो देखने को मात उन्होंने खाई है। हालांकि मैक्सिमम चुनावों के अंदर उन्होंने जीत हासिल की है और उसी जीत के भरोसे और उसी जीत की वजह से जो है वो अपनी सीएम की दावेदारी जो है वो पेश कर रही हैं।
जी।
हालांकि उनका सीधे तौर पर कहना है कि हाई कमान का जो फैसला होगा वही अंतिम फैसला होगा। तो वहीं यदि हम भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जिक्र कर लें तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी कुछ इसी स्वर में जो है वो अपनी बात कहते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन उनकी बात में एक और चीज़ जो है वो एड ऑन करते हुए दिखाई देते हैं कि जो विधायक चाहेंगे और साथ ही साथ जो हाईकमान चाहेगा वही मुख्यमंत्री बनेगा।
जी।
तो इस बात से सीधे तौर पर कहा जा सकता है कि दोनों तरफ से लगातार प्रेशर टेक्निक्स या फिर प्रेशर पॉलिटिक्स जो है वो खेली जा रही है ताकि हाईकमान को अपनी ओर झुकाया जा सके या फिर जो तराजू है उस तराजू में अपनी वेटेज को जो है वो बढ़ाया जा सके। लेकिन कहीं ना कहीं फिलहाल की स्थिति के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो है वो पलड़ा जरूर भारी दिखाई देता है, लेकिन देखना दिलचस्प रहेगा कि जब चुनाव खत्म होते हैं, चुनावों के परिणाम जो है वो सामने आते हैं, उसके बाद क्या कुछ तस्वीर जो है वो congress की निकल कर सामने आती है, क्योंकि congress का असली चेहरा चुनावों के बाद ही जो है वो दिखाई देगा। जब आठ तारीख को मतगणना हो जाएगी, मतगणना के बाद क्या कुछ रिजल्ट्स रहते हैं, रिजल्ट आने के बाद किस तरीके से congress के ये तमाम बड़े नेता जो है वो एक दूसरे पर वार पर पलटवार करते हुए दिखाई देंगे, उससे जो है वो साफ हो जाएगा कि congress की क्या कुछ स्थिति जो है वो बनी हुई है।
जी। तो चलिए अब इंतजार आठ तारीख का करना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका रवि तमाम जानकारी के लिए।